ओफलाइन के बाद ओनलाइन परिक्षाएं भी सक के दाइरे में बंदरों का सहीत कई परिक्षाएं कराई गई हैं ओनलाइन हल्दवानी में एक की गिरपतारी के बाद उठे सवाग उत्राखंड अधिनस्त सेवाच्चैन आयो की ओफलाइन परिक्षाओं के बाद गब ओनलाइन परिक्षाएं भी सक्के घेरे में आ गई हैं। खुद के चार ओनलाइन एक्जाम सेंटर चलाता था। इन सेंटर उपर आयोग की परिक्षाओं के साथ सीबी ऐसी वो अन्य परिक्षाएं ओनलाइन कराई जा चुकी हैं। सवाल उठ रहे हैं कि आयोग की भरती परिक्षाओं इन सेंटर उपर सुरक्षित होंगी या नहीं। आयोग की कई ओनलाइन भरती में भी सवाल उठने लगे हैं। कुछ परिक्षाओं कराने के बाद रुख गया था आयोग। अधिनस्त सेवा चैनायोग ने कुछ परिक्षाओं तो ओनलाइन कराई फिर इन्हें रोग दिया। आयोग दोबारा ओफलाइन मोड में ही परिक्षाओं कराने लगा। आयोग के पूरू अधिक्ष एस राजू से बाद चीच में यह स्विकार भी कर चुके हैं। कि ओनलाइन वो ओफलाइन परिक्षाओं में अलग-अलग गैंग काम करते हैं। आयोग की फिलाल कोई भी परिक्षा ओनलाइन परस्तावित नहीं है। पेपर लीक करने के मामले में भाजपा नेता समेथ 26 लोगों की गिरबतारियू के बाद पुसकर सिंग धामी ने कहा कि कोई कितना भी पहुंच वाला हो पक्सा नहीं जाएगा। कुछ मामले STF को दिये हैं तो कुछ पर विजिलेंसी की जिम्मेदारी दीके उनने खा कि भरती घोटाले में किसी को नहीं बक्सा जाएगा। किसी के हाथ कितने लंबे भी क्यों नहों कानून अपना काम करेगा। ऐसा सिस्टम बनाएंगे ताकि दुबारा ऐसा नहों। से पास होने वालों को मिलेगा न्याई त्रिवेंद्र। सभी भरतियों की जाच होगी। 500 से ज्यादा करम चारी काम कर रहे हैं बिधान सबामें। मुक्ध मंत्री शुकर सिर्वाट में नहीं कहा कि बिधान सबामा अब तक आल खंडम हुई राजी सरकार हिचाज में पूरा सयोग करेगी मैं इसे राजनितिक मोड नहीं देना चाहता अरजी पर नौकरी अभी आपको दिखाने वालों अरजी पर नौकरी विधान सबा की भरतियों मैं चल रहा पीक एंड चूज उत्रा खंड मैं विधान सबा के गठन के बाद से अब तक वहां नियमों के हिसाब से भरतिया नहीं हुई है विधान सबा के अधिक्चों ने अपने हिसाब से पीक एंड चूज की निती अपना कर अपने नदी की लोगों को नोकरिया बाढ़ दी ये 2002 से दुस्तों इतला आ रहा है विधान सबा में एक अरजी पर मिल गई मरजी की नौकरी अभी में दुस्तों आपको अरजी भी आपको दिखाने वाला हूँ आधरिये अध्यक्च जी मैं अपना बायो डाटा प्रातना पत्र के साथ प्रस्तुत कर रहा हूँ कर रही हूँ मुझे मेरी सेक्षिक योगिता के नुसार किसी पत पर न्युक्ति पर दान कर रहे हैं ये जो दो पक्ति आपने पड़ी हैं उसे तरह के सेकड़ों आवेदन बिधान सबा में समय समय पर हुई भरतियों के लिए जमा कराए गे थे और इनी पर आवेदकों के समिक्षा दिगारी साइक समिक्षा दिगार जैसे महत्पूर्ण और लोग से वायोग के दाइरे के पदू पर न्युक्ति मिलगी लोग से वायोग यूक के प्यस्सी के दाइरे के पदू पर न्युक्ति मिलगी बिधान सबा की भरतियों में जेम चंद्र अगरवाल के कार रिकाल में मुख्य मंत्री जी आपके मंत्री मंडल में तीन पद खाली हैं मुझे न्युक्ति दें बाकि और लोगों को तो पता नहीं था औरना सभी लोग इस तरह से पत्र लिखते क्या पता उन्हें भी कोई पद मिल जाता यह दोस्तों पत्र और जिस पत्र इन्होंने बोला वो ही पत्र इन्हें साइध जहां तक मिल गया होगा साइध समिक्च अधिकारी के पत्र तधर्त न्युक्ति सेवा मैं मानने अधेक्च उत्राखंड बिधान सभा मोहदई अब यह देखिए सेवा मैं मानने अधेक्च उत्राखंड बिधान सभा तो इन्होंने भी आपर साइध समिक्च अधिकारी के पत्र लिखाए मोहदई इस परकार है कि मैं दिल्ली विश्व विद्यले से इसना तक डिग्री धारत हूँ और उत्राखंड की मूल निवासी उबाकि यह पूरा आप देख सकते हैं अध्या आपसे आगर है कि मुझे सेवा का उसर परदान करें सेवा का उसर परदान किये जाने पर मैं अपनी पूर्ण छमतायम इमानदारी से उत्तम से उत्तम कार्द करूँगी अगला है मोहदाई देखे दोस्तों ये माननी अध्यक्षे उत्राखंड बिधान सभा मोहदाई सभी ने इस परकार है कि मेरी सेक्षे क्योगीता इंटर्मिडेट है तथा मैं बेरुजगार युवक हूँ मुझे विश्वस्त सुत्र से ग्यात हुआ कि बिधान सभा सची वाले में कुछ पद रिखते हैं अध्या आपसे अनुरोध है कि बिधान सभा सची वाले में किसी एक पत्व न्युक्ति परदान करने की किरपा करें इस हेतु मैं और मेरा परिवार सदय आपका आभारी रहेगा वावा क्या बात है उन्होंने दोस्तों मांगा है रक्षक का पद समिक्चा दिकारी का पद नी मांगा यह है देखें यहाँ पर एक और है बिधान सबा सची वाले में न्यूक्ति के संबंद में तो अपना पूरा अपना नाम पिता का नाम इस तरह से अल्मोडा का इस्ताई निवासी पराथरी सिक्षित नई उवक है कंप्यूटर का भी अच्छा ग्यान है अब यह देखें दोस्तों अथा महदै से नुरोध है कि पराथरी की योगईता अनुसार विधान सबा सची वाले में युक्ति के संबंद में सादर आपकी सेवा में बायो डाटा इस निवेदन के साथ प्रस्तूत कर रहा हूं मेरी सेख्षी योगईता हैं एहरता नुसार विधान सबा में किसी पत्पन युक्ति पर्दान करें किसी पत्पर समिक्षा दिकारी के लिए मांगा है और मैं जद अधा आपसे आग रहे है कि सेवा का उसर परदान करें सेवा का उसर परदान किये जाने पर अपनी पूर्ण चमता इमान दर से देखिए बिधान सबा में सरकारी सेवा है तो सची उरक्षक के पत्पर ये मांग है सरुपर्थम मैं आपको अपनी इस्तिती के बारे माउगत कराना चाहता हूँ कि मैं एक परिवार का सदस्री हूँ और एवं परिवार की आर्थी के स्तिती ठीक नहीं है महोदय मेरी सेक्ची योग गिता इसना तक है मेरी इसना तक की अंकर पत्र की परति सलगने है अता है महोदय से नियोग देने की मुझे मेरी योग गीता अनुसार बिधान सभा में सरकारी न्यूक्ती देने की किरपा करें प्रार्थी मोहदई का आजीवन आभारी रहेगा देखेए सवीनाई प्राथना है कि मुझे ग्यात हुआ बिधान सभा में रक्चक परिचालक के पद रिखते हैं मैं एक अनुसुचित जाती का गरीब परिवार का बिरुजगार योग हूँ मैंने हाई स्कूल तक सिक्चागरण की है मेरी सेक्षी होग गीता अनुसार किसी भी रिक्त बद पर न्यूक्ती परदान करने किरपा करा मैं आपका आजीवन आभारी रहूँगा इसी सपता कनाडा से उत्राखंड लोट सकती हैं बिधान सबादेक्च रितू खंडूरी भूषण कनाडा में है बोले कुंजवाल हा मैंने अपने बेटे और बहू को नौक्री पर लगाया न्यूक्ती की सूची वाइरल मेरे कार्रिकाल में 108 लोगों को तदर्थ न्यूक्तियां दीगी थी आठ पद पहले से खाली थे 1500 पदू की स्यूकिर्टी मैंने ततकालिन सरकार से ली थी उत्राखंड बिधान सबा में ही भरतियों के मामले में पूरू अध्यक्च रेम चंद्रगरवाल के साथ गोविंद सिंग कुंजवाल के कार्रिकाल में भरतियों पर भी सवाल उठ रहे हैं दोनू के कार्रिकाल में युक्ति पाये लोगों की सूची सोचल मीडिया पर वाइरल हो रही है कुंजवाल का कहना है कि उन्हें ये है कहने में कोई गुरेज नहीं है कि उन्हें अपने बेटे और बहु को बिधान सबा में उनकी योगईता अनुसार नौकरी पर लगाया है कुंजवाल ने कहा कि मेरा बेटा बहु बेरुजगार थे दोनों पड़े लिखे थे अगर डेढ़ से अधिक लोगू मैं मैंने परिवार के दो लोगो को नौकरी दे दी तो कौन सा पाप किया वकौल कुंजवाल मैं स्विकार करता हूँ कि मैंने अपने बिधान सबा चेतर के 20 से 25 लोगों को नौकरी दी है जागेश और विधान सबा के तमाम लोग भाजपा और कांग्रेस नेताओं की सिपारिस पर रखे गेते सविधान के अनुच्चेद 187 के तहट विधान सबा अध्यक्च को यह अधिकार प्राप्त है कि वह जरुवत के अनुचार तदर्त नुच्चियां कर सकता है कहा कि मैंने अपने तमाम रिष्टेदारों को नौकरी पर रखाए इतना ही खाऊंगा कि हर कुण जुआल मेरा रिष्टेदार नहीं है जाच को मैं तयार हूं दोस्तों यह अनुच्चे दिरूर से याद कर लिजे इसके आधार पर नुच्चियां मिल सकती है आगे बढ़ते हैं पेपर लीक चंदोली का नकल माफिया गिरपतार नैनिताल के एक रिजॉर्ट में 35 अभ्भरतियों को याद कराए थे प्रशनों के उत्तर सभी चिन्नित CTET में नकल कराने के मामले मैं भी आरोपी के खिलाब दर्ज है मुकदमा ससी कांत ने उत्राखंड के हल्दवानी अल्मोडा चंपावत और पिथोडागड में चार ओनलाइन परिक्च्चा केंद्र खोले गए हैं CTF के मुताबिक इन परिक्च्चा केंद्र उपर 40 से अधिक ओनलाइन परिक्च्चा हैं कराई जा चुकी है CBI जांच की मांग को लेकर कांग्रेस का परदेश व्यापी परदर्शन चंपावत में तीन लोग रडार पर है चोहान को रिमांड पर लेगी CTF पेपर चापने वाली कंपणी के चैन में भी आयोग ने की लापरवाई तो ये बिल्कुल सही बात है पेपर लिग से घिरे अधिनस्त सेवा चैन आयोग ने कंपणी के चैन में लापरवाई बरती है आयोग के एक्ट के हिसाब से तो हर साल कम्पनियों का चैन या नविनी करण होना चे लेकिन सुत्रू को मिताबिक आरमस कम्पनिय का कई सालू से नविनी करण नहीं हुआ था इसलिए ये सब हुआ विधान सबा मैं भरतियों पर भाजपा कांग्रेस में पोल खोल की जंग रेवडियों की तरह बाटी सरकारी नौक्रियां मैंने भरष्टाचार नहीं किया है किसी भी जांच के लिए तयार हूँ पांसो कर्मियों की पंथ ने किती सिपारिस कुंजवाल तो कुंजवाल का ये कहना है कुंजवाल ने कहा कि विधान सबा गठन के बाद ततकालीन विधान सबा अधिक्चता में बनी समिती ने उत्राखंड मैं पांसो करमचारियों अधिकारियों की नुक्ति की सिपारिस कि चोटी बड़ी विधान सभा से फर्क नहीं पड़ता प्रेम चंद ने भी कुछ गलत नहीं किया तो कुंजवाल ने ये कहा है ये देखे कुंजवाल के ते रिष्टेदारू के साथ पराथना पत्र भी वाइरल इन पर सीधे लिखकर दी गई नुक्तिया जो पद मांगा वो ने मिल गया नुक्तियों पर कोट की मोहर कुंजवाल लेक्स्रेयर भरती के इंटर्व्यू में हुआ खेल लिखित परिक्षा के टॉपर इंटर्व्यू में कम अंक मिलने से हो गये थे बाहर पंद्र लाख में पेपर खरीदा फिर भी नहीं हो पाए पास नेनिताल के पर लिख में साबित हुई एश्टीअप के मुताबिक इन में से कई युवा परिच्छा ही पास नहीं कर पाए इधर पेपर लिख मामले में एक अब्यर्टी से दस से पंद्र लाख रुपे लेने की बात पहले ही सामने आ चुकी है अजय सिंग के मुताबिक दोनु के सभी रिकॉर्ड लेकर जांच की जा रही है परात्मिक जांच में सामने आए कि बहुत से अभ्यर्थी पेपर पास नहीं कर पाए हैं उसको सत्यापित करने के लिए एक तकनीकी टीम लगी हुई है पंतन अगर विश्टु बिदाले के रिटायर अब सर से मिला लिंक जो स सामने आरक हैं तो यह थी आज की जानकारी मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो में आपका क्या सोचना है अपने राइक कमेंट बॉक्स में जर्व से दीजिएगा